मुझे सप्लीमेंट विला में बिलकुल मतलब की अच्छा फील हो रहा है जो मैंने अपने बेटे को वो जो पहले जो गेन खिलाया था उसने इतना नुकसान दे दिया कि इसके पूरी बोड़ी पे और चेहरे पे मतलब इतने मतलब फुनसियां और रियक्शन कर गया और इसके गले गले ऐसे फूल गए गुबारे की तरह और सरीर के जॉइंटों पर सूजन सी आने लगी और उसके बाद मैंने वह जैसे ही बंद कर दिया तो इसकी भूक प्यास बंद होगी और लीवर ने काम करना बंद कर दिया तो दोस्तों जैसा कि मैं आपसे कही रहा हूं कि सप्ल प्रिमेंट दिलाने के लिए और यहां पर बेटे का एक experience भी है जो शेयर करेंगे आपके साथ आप भी कहते हैं ना कि यह ले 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 इतना सस्ता गेनर उतना सस्ता प्रोटीन यह वीडियो देखी वो वीडियो देखी यह result वो result तो यहां पर भाई जो है अपना जो ह कह सकते हैं कि अच्छा खासा चेहरा जो है जो एक रौनक हुआ करती है वो गवाई चुके है और यहां पर इनके पिताजी भी शिकायत कर रहे देगी आप तो काफी improvement होगी है वरना इनको जो है काफी ज़्यादा खराब हो चुका था बिलकुल चेहरा तो यह वीडियो करेंगे जरा एक बार भाई से उनका experience तो यहां पर स्वागत करूंगा मैं बहुत बहुत स्वागत है जितेंदर जी और देविंदर जी आपका ही बहुत स्वागत है तो यहां पर introduction लेते हैं एक बार मेरा नाम जितेंदर है जी और मैं यही से पलवल से हूं जी तो मैंने करीदा जी बट मैंने खरीदा फर्स्ट टाइम उन्होंने मुझे गेनर दिया जी उसके बाद मैंने उसका यूज किया मेरा थोड़ा बहुत वजन बढ़ा जी बट जिस तरीके से बढ़ना चाहिए वजन उस तरीके से मेरा वजन नहीं बढ़ा उसने मेरे चिक्स पर गाल और बहुत ज़्यादा मतलब की फरक दिखाया मतलब गाल फुला दिये घूट पारे की तरह हां जी बлекुल और सबसे मेरे एकने पिमपल्स निकाल दिये यह जितने भी, मतलब ये जो अब हमेरे, ये जो मेरे निसान हैं ये उसी के हैं बहुंच जादा बिल्कुल पहले कलियर था बट दुख होता है इस चीज का के पैसे भी जाते हैं और चीज कोई अच्छी नहीं मिलती तो इस चीज का दुख होता है और यहां पर पैसे भी भाई पता है कहा नहीं नास्य जिए पर उन्हों बाई की तरह ही ख्याल रखूँगा जरुत है सप्लीमेंट की दूँगा जरुत नहीं तो नहीं दूँगा और यहां पर जो है इनके फादर साब भी आएं उनसे भी एकर इंटर्डेक्शन लेते थे सर नाम हाँ जी मेरा नाम देविंदर है जी सर कैसा फील हुआ है हांके आपको यहां के तो मुझे बहुत अच्छा हुआ है और मुझे सप्लीमेंट विला में बिलकुल मतलब की अच्छा फील हो रहा है और जो मैंने अपने बेटे को वो जो पहले जो गेन खिलाया था उसने इतना नुकसान दे दिया कि इसके पूरी बोड़ी पे और चेहरे पे मतलब इतने मतलब फुंसियां और रियक्शन कर गया और इसके गल्ले गल्ले ऐसे फूल गए गुबारे की तरह और सरीर के जॉइंटों पर सूजन सी आने लगी और उसके बाद मैंने वो जैसे ही बंद आईए अब ये एक समानने हालत में थोड़ा बहुत खा पी रहा है और इसका वजन पहले से काफी कम हो गया है अब इसलिए मुझे पता चला कि जैसा मैंने वीडियो पे देखा सप्लेमेंट विला में सर हैं और वो मतलब की अच्छा देते हैं तो मैं इसे आके आज मिला क्या आप एक बार आके यहां ले या ना ले लेकिन एक बार आके मिल जरूर ले देख जरूर ले दोस्तों यही है वो विश्वास देखने एक पिता का विश्वास है और मैं पूछना हूँगा सर जब बच्चे को नुक्सान ओड़ेते तब दिल तो कही नहीं दुखरा हो हाँ जी मेरा नुक्सान इतना हुआ था कि जिस वक्त गेनर ने इस मतलब की इसका पूरा सरीर बिगार दिया और उसके बाद जब मैंने उसे छोड़ा तो इसने जो बच्चा सुवह शाम चार चार पांच पांच रूटियां खाता था वो सुवह ते शाम ता एक रूटी भ इसको थोड़ा बहुत इंप्रूमेंट हुआ है तो दोस्तों यह चीज ध्यान रखें आप कि एक पिता का दिल भी कितना दुखता है जब बच्चे को कुछ नुक्सान होता है और मैं पूछे जाँगा जितंदर आप मुझे बताओ कि जब आप कोई नुक्सान हो रहे थे क तो इनके साथ ऐसा नहीं होता पर कोई नहीं इनक जी जी और सर एक बात और है कि यह आप देखिए कि जो मतलब की मिडल क्लास फेमली है उसमें बच्चा और उनके मावाब कैसे कैसे पैसा इखटा करते हैं मेहनत मजदूरी से बच्चे भी अपनी जेव खर्ची से बचाते हैं और जैसे हमारे बेटे ने उसको स्कॉलर्शिप के पैसे में ले थे इस तरीके से पैसे लगा के और एक अपनी स्यहत पे लगा देते हैं और जब उनके साथ यह धोका होता है तो वो पैसे से गए सरीर से गए और फिर उस सरीर को ठीक कराने में और पैसे लगाने लाने करते हैं यानि यह तिगना नुकसान है और फिर एक मतलब विश्वास तूड़ जाता है और मैं तो यह कहता हूं कि आप मतलब सभी सही निवेदन करता हूं कि आप इन फेंक माफियां से बचके रहें और सप्लीमेंट विला में आएं देखें और आपका मन ठोके तब यह देखो सारी एक्सपिरियंस आपको शेयर कर रहें यह एक्सपिरियंस मैंने क्यूं शेयर कराया है इसलिए कराया है ताकि आप बच सकें आपके साथ ऐसा ना हो तो पहली बारी जुड़ जाए सप्लीमेंट विला से और आज भाई भाई आप लेने ही आए देना सप्लीमेंट दोगा पलवली रहते हैं आप तो आई सकते दोबारा तो यहां पर मैंने सिर्फ इनको एक चीज दी है ताकि इनकी भूक बड़े थोड़ी लीवर पावर बड़े डाइजेशन स्ट्रॉंग हो सिंपली एक चीज आपको भी पता है क्या है वह स्तार एक्स नू दिया मैंने आज भाई को खाली आद भेज रहा हूं जब अगली वार आएंगे तब इनको दुंगा मैं सप्लीमेंट तो दोस्तों यहां पर आप से भी मेरी रुक्वेस्ट है कि प्लीज आप पहली बारी जुड़ जाए सप्लीमेंट से और यहां पर जैसे इनके साथ इसलिए प्लीज आप जो है सप्लीमेंट से पहली बार जुड़ जाएं तो अभी गड़ पावर तेरह सो पचास रुपे क्या आप भी से ले सकते हैं तो सिंपली डाइट दूगा उसके बाद मिलूंगा भाई से अगली मुलाकात होगी जल्दी और मैं रुक्वेस्ट करू सब्सक्राइब करें ऐसी वीडियो देखते रहने के लिए और यह वीडियो शेयर करें यार ताकि और भाई हमारे बस सके सब्सक्राइब नमस्कार